हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अमीद और आप देख रहे हैं आपका फेवरेट चनल गाड़ेन गयान नमस्कर दोस्तों गाड़ेन गयान चनल में आप लोगों का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैं आपको ऐसे 10 प्लांट बताऊंगा जिने आप फेवरेरी में लगा सकते हैं उसके कटिंग या फिर सीड से उसे ग्रू कर सकते हैं और वो आगे बहुत अच्छा चलेगा दोस्तों पहला नमर पे है दोस्तों बोगों मिलिया इसका कटिंग आप ले सकते हैं और ये बहुत आसानी से ग्रो कर जाता है दोस्तों और ये हर एक कलर में आपको मिल जाएगा और फ्लावार भी लॉंग लास्टिंग वाला होता है तो अपने गाडन में रंग भी रंगी बोगों मिलिया जरूर लगाए दोस्तों और फ्लावार बहुत बढ़िया दिखता है कागज जैसा ही दिखता है और दोस्तों इसका हाइब्रीड भी अभी निकल आया है तो साल में तीन चार बार आपको ये फूल दे देगा और दोस्तों बीगनर्स के लिए भी ये प्लावार बहुत अच्छा है क्योंकि इजी टू मेंटन प्लांट है किसी भी सोयल मीडिया पर आप इसे लगाईए बहुत अच्छा ग्रो करता है बस इसके ग्रोइंग सिजन में आप थोड़ा इससे फटिलाइज कीजिए तो ये रेगुला रिजून तक फ्लावरिंग करता है दोस्तों और नेक्स प्लांट है हमारा मधुमालती का इसका देखिए ये डवल भराइटी है इसका सिंगल भी आता है सिंगल थोड़ा कमोन है दोस्तों डवल आपको मिलता है तो इसे जरूर लगाईए और ये देखिए डवल सेड में रहता है पहले वाइट रहता है और बाद में रेड हो जाता है और ये खुसबू के लिए भी जाना जाता है दोस्तों आपके गाडन को खुसबू से भर देता है तो फेबरेरी में इसका आप कटिंग लाइए और लगाईए नहीं तो नर्सरी से नया प्लांट अगर आपको मिलता है तो ला सकते हैं ये देखिए दोस्तों कैसे गुछों में फ्लावरिंग क्या है और आपके गाडन को फूलों से भर देता है दोस्तों ये नेक्स प्लांट है हमारा दोस्तों वाटर लीली का वाटर लीली भी बहुत सांदर प्लांट होता है और लो मेंटेनन्स वाला पानी के अंदर रहता है दोस्तों जितना भी धूप लगे इसे कुछी नहीं होता है और फेबरेरी में इसका डोरमांसी खतम होता है दोस्तों व ब्लाक है और ब्लाक मेरा फेवरेट है दोस्तों बहुत बढ़िया दिखता है यह सीड के थ्रू हो जाता है दोस्तों और मैं तो कटिंग से भी बना लेता हूं ऐसे चोटे-चोटे प्लांट दिखिए अभी मैं लगा दिया हूं आगे यह सब बहुत अच्छा करेंगे समर तक किलेंगे दोस्तों यह और यह देखिए सीड से मैं ग्रो किया था बहुत चोटे-चोटे प्लांट अभी आ गये हैं और इसको भी दोस्तों कैसे भी सोयल पे आप लगा सकते हैं इजी टू मेंटन प्लांट है बस इसे आप पानी थोड़ा कम दीजेगा और फूल सन में रख दोस्तों और एक महिना पहले में जो लगाया था उसी में फ्लावरिंग हुआ है तो यह आगे के लिए मैं रेडी कर रहा हूं दोस्तों मार्च के लिए और यह देखिए जीनिया जीनिया भी गर्मी पसंद प्लांट होता है दोस्तों और इसके भी बहुत सारा वेराइटी ओर भी निकलाया है जैसे की तॉल वेराइटी और बहुत सारा बहुत लगाया है दोस्तों और लोल मौलास्टिंग माला फूहल होता है एक फूहल एक महिना के लिए और जिखिए मैं इसे सीट से ग्रो किया था और बहुत सारा जीनिया हो गया है मेरा भी और बहुत बढ़िया फूल है दोस्तों प्लास्टिक जासा ही पुरा दिखता है और जीनिया का एक बात आप ध्यान रखेगा पानी इसे कम दीजेगा दोस्तों और नेक्ट प्लांट हमारा है दोस्तो पॉर्सलेन भी बहुत अच्छा प्लांट होता है लेकिन फ्लावर एक दिन ही लाश्टिंग करता है इसके बहुत सारा कलर आपको मिल जाएगा दोस्तों आहर कलर में और अभी तब बाइक कलर भी निकलने लगा है तो बाइक कलर आपको मिलता है तो लगाईए यह बहुत इज बात बड़ी है और इसे फूल संफे रखिए और पाहनी धुड़ा कम दीजिएगा पानी जदा होने पर यह रोट हो जाता है दोस्तों और मिली अग्ता है इस्सससे निली पक इस बंच लेते हैं तो बहुत बढ़िया रहता है और एक कटिंग से आप दोस्तों बहुत सारा बना लेते हैं इसे इसे जरूर लाइए दोस्तों और लगाईए next plant है हमारा दोस्तों adenium का adenium का भी बहुत सारा variety अभी निकलने लगा है यह single petal है लेकिन rogy adenium और अच्छा दिखता है और single सब दोस्तों cowdex के लिए लगाया जाता है यह adenium ovissum है और इसका rogy variety मैं दखाता हूँ यह दखिए अभी रोजी के सब कलर निकलने लगे हैं दोस्तों और बाई कलर भी तो adenium rofentop plant होता है और February के लिए best plant होता है दोस्तों अभी डर्मांसी से यह निकलेगा और next है हमारा दोस्तों manda villa white manda villa का red और pink भी आता है लेकिन मैं white का बात कर रहा हूँ क्योंकि यह full sun बरदस कल लेता है और अगर आपके पास green net है तो आप red भी लगा सकते हैं लेकिन अभी February में इसे लगाईए आप manda villa white और next plant है हमारा दोस्तों garden यह थाई गाडेनिया है triple ले आराता है इसका petal और बहुत ही खुबसूरत और खुस्बुदार पोधा दोस्तों इसे आप जरूर लगाए इसका cutting से भी यह हो जाता है और cutting नहीं मिले तो आप nursery से लाके लगाईए दोस्तों यह बहुत बढ़िया फूल दिखता है गुलाब जैसा ही वाइट गुलाब जैसा दिखता है दोस्तों और इसका single variety आता है single उतना मज़ा नहीं आता है लेकिन single yellow act हो आता है दोस्तों वो बहुत खुस्बुदार होता है वो अगर आपको मिलता है तो उसे भी लगाईए तो यह था दोस्तों मेरा dust plant जो मैं आपको बताया जो February में आप लगा सकते हैं तो वीडियो कैसा लगा कमेंट कीजिएगा फिर जल मिलते हैं और एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार